नमस्कार, आज हम बिना दूध बिना चीनी के वजन को कम करने वाली स्मूदी बनाएंगे। इसके लिए तरबूज लिया है डेढ़ कप, 10 से 15 काजू पानी में भिगे हुए, चिया सीड्स एक चम्मच पानी में भिगा हुआ, दो खजूर, इलायची पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच। एक ग्राइंडर लेंगे, इसमें भिगे हुए काजू डाल देंगे जिनको 10 से 15 मिनट तक भिगोया था। आप अपने हिसाब से काजू कम या ज़्यादा ले सकते हैं। इलायची पाउडर डाल दिया है, खजूर डालेंगे मीठा करने के लिए। इनको हमने पहले भिगो दिया था, उसके बाद हम इसके सीड्स निकाल देंगे और काजू के साथ ही हम इसको पीस लेंगे। अब डाल देंगे इसमें एक चौथाई कप पानी ताकि ये अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाए और एक फाइन पेस्ट बनकर हमारा तैयार हो गया है। काजू का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। हमें ऐसा ही पेस्ट चाहिए था। इसमें बिल्कुल भी काजू के और खजूर के छोटे-छोटे टुकड़े नहीं हैं। पेस्ट जो है घना और क्रीमी है। अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे और दूध बनाएंगे। पतला या गाढ़ा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। काजू का दूध बनकर तैयार हो गया है और इसके के वाटरमेलन स्मूदी बनाएंगे। इसे हम नाश्ते में पी सकते हैं। ये हमारे वजन को कम करेगा और बहुत ही फायदेमंद भी है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। एक गिलास लेंगे, गिलास में हम काजू का दूध डाल देंगे और चिया सीड्स डाल देंगे जिनको हमने पहले भिगो के रख दिया था। तरबूज लिया है, इसके छोटे-छोटे टुकड़े किए और इसको फ्रीजर में रखकर इसको ठंडा कर दिया है। एक गिलास लेंगे, इसमें बारीक कटे हुए तरबूज के टुकड़े डाल देंगे। अब हम इसमें काजू का दूध डाल देंगे जिसमें हमने चिया सीड्स डाले थे। सारी चीज़ें बहुत ही फायदेमंद और हेल्दी हैं। वाटरमेलन चिया सीड स्मूदी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसके ऊपर तरबूज के कटे हुए टुकड़े डाल देंगे। गार्निश कर देंगे पुदीने से। गर्मी में पिए स्मूदी और ये हमारी गर्मी को मारेगी। हेल्दी है, मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और अपने अनुभव जरूर शेयर करना कि कैसा बनी है। देखने के लिए आपका धन्यवाद।